उतरप्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदित तेनाथ इस समय हनुमान गड़ी मंदर से बाहर निकल चुके हैं और हम आपको बता दें कि प्रधान मंत्री नरेंद मोदी का पांच अगस का जो प्रस्तावित कारेक्रम है उसकी समीक्षा करने के लिए वो जिन स्थलों पर जाने वाले हैं वहां की समीक्षा करने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित तेनाथ आज योध्या में थे यहां से यहां आने के बाद वो सबसे पहले रामजन भूमी में गए थे नहां जाकर के उन्होंने दर्शन किया और उसके बाद हनुमान गड़ी में भी मुख्यमंत्री योगी आदित नाथ ने आकर के सभी तैयारियों की समीक्षा की है देखे मैं 135 करोड जो भी लोग मंदिर के समर्थक हैं वे सभी लोग से रामजन भूमी तीर्थ छेतर ट्रस्ट जिसे माननी उच्चितम ने आयले के आदेश के अनुसार गठित किया गया है ट्रस्ट की भावनाओं के नुरूप अपना योगदान दें इस एत्यासिक छण पर नकारात्मक टिपणी न करें हर एक बैक्ति के इत्यास के बारे में और हर एक बैक्ति के पुराने किरत्यों के बारे में देश और दुनिया जानती है इसमें किसी को कुछ भी बोलने की आउसिक्ता नहीं यहां के कई महंतों से मिलने का भी मुख्यमंत्री का कारेक्रम है और प्रधान मंत्री जिस भी रूट से आने वाले हैं जो जो भी कारे करने वाले हैं जिस तरीके से शिलान्यास होने वाला है राम जन्म भूमी में बनने वाले राम मंदिर का उसकी सारी समीक्षा करके आज शाम को ही अयोध्या से लखनव के लिए रवाना हो जाएंगे आज मुख्यमंत्री जी आये थे क्या हुआ है किस तरीके से पुज़ा पढ़ के आए देखे मुख्यमंत्री का जी का जो जाते जाते जो आदेश था उन्होंने सब को निर्देश दिया है कि सभी लोग जो नियम है उसका पालन करेंगे परदान मंत्री जी आ रहे हैं और सभी लोग को बताया है कि आप जो गाइडलाइन्स जारी किये गए हैं जिस तरीके से माहौल बना हुआ है पूरे देश में उसको माहौल को ना भी कड़ें और एकदम से सतर्क्ता बरतते हुए और इसको ध्यान से करेंगे पूजा पाइड किये आज और भगवान अनमान जी के चणों में कुछ दंद छड़ा दिया उसके बाद परिकरमा करने गए और परिकरमा करने के बाद महान जी से यहां से संदों उसके बारे में ही बैठक हुई है जो एक छोटी सी 10-15 मेट की हुई यह बाते हैं और एक छोटा सा मतलब एक निर्देश भी दिये हैं कि जितने भी लोग मतलब यहां पे हैं सभी लोग कोई भी हला गुला करने जोट नहीं है एकदम सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और सभी लोग तोर तरीके से पेस आएं और रूल का मतलब वाइलेसन ना करें कर दो कर दो कर दो